इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप वाटसअप चलाते हैं और अपने मोबाइल में वाटसअप में किसी को भाइस मेसेज करते हैं और भाइस मेसेज करते हैं तो भाइस मेसेज नहीं जाती है और किस तरह की एरर दिखाती है ये आपको लाइब हम दिखाने व वीडियो को आप सुरू से लास्ट टक देखते रहें जैसे हम करना चाहते हैं किसी को भायस तो यहां पर यह अपसन आ जा रही है तो इसके लिए आपको क्या करना होगा कि अपको बैक जाना होगा और बैक आने के बाद आपको चले जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग में यह रही हमारी सेटिंग तो सेटिंग पर जैसे आप किलिक करते हैं तो यहां पर आपको चले जाना है अपने एपस में तो यहां पर एपस है और हो सकता है आपके मोबाइल में एपस और नोटिफिकेशन होगा तो इस पर आपको किलिक करना है और आपको चले जाना है यहां पे वारटसप करते हैं तो यहां पे आपको दिखती है पर यहां-पर मिशन पर क्लिक करना है जैसे एहां पयां क्लिक प्रिष्टन कुछ भी लाव जाएगी यहां पर सबस्ते पहले तो आप यहां देख रहे हैं माइक्रोफॉनそ добр करेंगे और यहीं using this app allow कर देंगे इसके बाद फिर आप क्या करेंगे कि फोन पर जाएंगे इसको भी allow कर देंगे और message यहां है इसको भी allow कर देंगे इसके बाद यहां पर आप देख रहे हैं call long इसको भी allow कर देंगे जितने भी इसमें है सभी को आप allow कर देंगे और यहां भी जैसा कि आप देख रहे हैं इसके बाद आपको क्या करना है गाइस की यहां पर contacts देख रहे हैं तो इस पर आप allow कर देना है और इसके बाद files and media है इसको भी आपको allow कर देना है और यहाँ पे आप देख रहे हैं Location तो इस पे जाना है इसको भी अलाव कर देना है और अलाव करने के बाद आपको क्या करना है अपने WhatsApp में चले जाना है और WhatsApp में जाने के बाद आप अप देखेंगे कि आपकी ये application में वाएस message हो रही है या नहीं हो रही है तो यहां पर आप देख रहे है भायस मेसेज तो जैसे आप रिंग जा रही है तो आपने देखा किक स्थरह से इस प्रॉबलम को आप सल्ब कर सकते हैं तो गैज उमीद करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छी लगे अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें तक इस तरह की और भी वीडियोस हम आप लोगों के लिए लेकर आते रहें तो ग्याइस फिर मिलते हैं नेक्स टूडियो में तब तक लिए गाइज बाबाई टेक क्यार